हाँ तो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे YouTube channel पहले देखो पहले सीखो में। जी हाँ दोस्तों, आज मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूँ रीट शिक्षक भर्ती 2019 को लेके। जी हाँ दोस्तों, रीट शिक्षक भर्ती 2019 को लेके बोर्ड ने एक बहुत ही बड़ा बयान दिया है। आप सभी को पता है कि राजस्थान में कांग्रेस सरकार आ चुकी है, इस कारण से सरकार के बदलते ही इसका जो परीक्षा पैटर्न है वो भी बदल चुका है। दोस्तों, राजस्थान के लाखों युवा असमंजस की स्थिति में है कि क्या रीट शिक्षक भर्ती जो है इसका नाम बदल के RTET किया जाएगा या फिर से रीट ही रखा जाएगा। इसी के साथ बहुत से लाखों युवाओं के बीच एक असमंजस स्थिति ये बनी हुई है कि रीट में एक ही एग्ज़ाम होता था, क्या RTET इसका नाम बदलने के बाद दो एग्ज़ाम इसके अंतर्गत देने होंगे अभ्यर्थियों को, पहला एग्ज़ाम क्वालिफिकेशन के लिए, दूसरा एग्ज़ाम मेरिट लिस्ट के लिए। लेकिन दोस्तों रीट के अंतर्गत इसके अंतर्गत 30 और 70 परसेंट यानी कि एग्ज़ाम का 70 परसेंट और ग्रेजुएशन की 30 परसेंट की जो नंबर थे वो जोड़ के इसकी जो कट ऑफ थी वो आती थी। लेकिन दोस्तों अब राजस्थान में जो है सरकार बदल चुकी है, तो राजस्थान के लाखों युवाओं के बीच असमंजस की स्थिति बनी हुई है। क्या रीट का नाम बदल के RTET किया जाएगा या नहीं किया जाएगा, जो भी आपके मन में डाउट है सारे डाउट मैं इस वीडियो में क्लियर करने वाला हूं। दोस्तों अगर ऐसे ही आप शिक्षक भर्ती से संबंधित वीडियो देखना चाहते हैं तो मैंने पहले भी हमारे चैनल पे उपलब्ध करा रखी हैं और आगे भी कराता रहूँगा जो भी इसके अंतर्गत अपडेट आती है। दोस्तों मैं आप सभी से एक छोटा सा आग्रह करूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस वीडियो के नीचे जो रेड सब्सक्राइब लिखा हुआ है उसको दबा के हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें। इसी के साथ सब्सक्राइब के आगे जो घंटी का आइकन है उसको दबा के ऑन कर लें, ताकि जैसे ही कोई भी अपडेट आए तो मैं वीडियो के माध्यम से आप तक सबसे पहले पहुंचा पाऊं और आप सबसे पहले देख पाएँ। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि रीट शिक्षक भर्ती 2019 को लेकर क्या बड़ा बयान हमारे सामने निकल के आ रहा है। तो दोस्तों देख सकते हैं हम आ चुके हैं पत्रिका की मेन साइट के ऊपर। यहाँ पे देख सकते हैं राजस्थान में सरकार बदलते ही रीट को लेकर आई बड़ी खबर, इस वजह से असमंजस में लाखों युवा। दोस्तों कौन सी वजह है जिसके कारण राजस्थान के लाखों युवा जो है असमंजस की स्थिति में बने हुए हैं? तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं राजस्थान के लाखों युवा अब असमंजस में है। अलवर प्रदेश में शिक्षक को करियर बनाने वाले लाखों युवाओं को अब सरकार के एक निर्णय का इंतजार है। पूर्व राज्य सरकार की ओर से चलाई गई रीट को वर्तमान सरकार फिर से लागू करेगी। इसको लेकर संशय बना हुआ है कि इस मामले में सरकार ने अपना जो रुख है स्पष्ट नहीं किया है। सरकार ने यह भी स्पष्ट नहीं किया है कि राज्य में रीट लागू रखेगी या कोई अन्य विकल्प जैसे RTET लेके आएगी। इसको लेकर युवाओं के बीच में असमंजस स्थिति बनी हुई है। युवाओं को यह असमंजस है कि रीट परीक्षा होगी या नहीं होगी और इसका सिलेबस क्या होगा, क्या सिलेबस के अंतर्गत भी कोई बदलाव यहाँ पे किया जाएगा।
एनटीटी के नियमानुसार शिक्षक भर्ती की पात्रता परीक्षा एक वर्ष में दो बार होनी चाहिए, जबकि राज्य सरकार ऐसा नहीं कर रही है। इससे पूर्व प्रदेश में RTET पात्रता परीक्षा होती थी, जिसके बाद नौकरियों के लिए दूसरी परीक्षा देनी होती थी। यदि RTET दोबारा से लागू होता है तो नौकरी के लिए दो बार परीक्षा देनी होगी। प्रदेश में RTET परीक्षा 2011 में, 12 में और 13 में हुई थी, जबकि REET परीक्षा 2015 और 17 में हुई थी। दोस्तों, जब जब बीजेपी सरकार आई है तब तब REET परीक्षा हुई है और जब कांग्रेस सरकार आई है तो RTET परीक्षा हुई है। तो दोस्तों, अब राजस्थान में कांग्रेस सरकार आ चुकी है, तो देखते हैं क्या REET होती है या RTET होती है। सरकार बदलते ही क्या बदल जाएगा परीक्षा का पैटर्न। दोस्तों, पूर्व में राज्य सरकार RTET 2011 से 2013 तक आयोजित करती रही है, जबकि REET परीक्षा 2015 और 2017 में हुई है। सभी सरकारों का भर्ती परीक्षा का पैटर्न अलग अलग ही होता है। विधानसभा चुनाव से पहले कांग्रेस ने अपने घोषणा पत्र में REET की विसंगतियों को दूर करने की बात कही थी, जिसके आधार पर यह कहा जा सकता है, यह अनुमान लगाया जा सकता है कि वर्तमान सरकार जो है इसमें कोई फेरबदल कर सकती है, यानी कि कांग्रेस सरकार जो है इसके अंतर्गत बदलाव कर सकती है। प्रदेश में इससे करीब 11 लाख युवा प्रभावित होंगे। इनमें बीएड धारी युवा 8 लाख और 3 लाख अभ्यर्थी जो एसटीसी धारक हैं वो भी इसके अंतर्गत शामिल है। सरकार के पात्रता परीक्षा के पैटर्न को स्पष्ट करने के लिए युवा शिक्षक बनाने की तैयारी यहाँ पे करेंगे। दोस्तों, एक युवाओं की मांग बहुत ही अच्छी मांग है। यहाँ पे युवा मांग कर रहे हैं कि प्रदेश में जो स्तरीय मेरिट बनाने की मांग यहाँ पे की जा रही है। एकीकृत बेरोजगार महासंघ की ओर से विधानसभा चुनाव से पहले ही पहले से ही शिक्षक भर्ती के लिए प्रदेश स्तरीय एक मेरिट बनाने की मांग कर रहे हैं। महासंघ के प्रदेशाध्यक्ष उपेन्द्र यादव के अनुसार यह परीक्षा आरपीएससी के माध्यम से कराने की भी मांग की जा रही है, क्योंकि पिछली बार भी जो REET था उसका पेपर लीक हुआ था, तो उसको मद्देनज़र रखते हुए यहाँ पे आरपीएससी के हाथ में एग्जाम देने की बात यहाँ पे कही जा रही है, जिससे राजस्थान से संबंधित प्रश्नों का अधिकाधिक समावेश हो। यह परीक्षा टेट की तरह होनी चाहिए, जिससे राजस्थान के युवा अधिक से अधिक नौकरी प्राप्त कर सके। इसमें स्नातक के अंक भी नहीं जोड़ने की मांग की जा रही है। दोस्तों, REET के अंतर्गत स्नातक के जो अंक थे वो तीस परसेंट यहाँ पे जोड़े जा रहे थे, जिसके कारण जिनके अच्छे परसेंटेज थी उन लोगों का सिलेक्शन हो रहा था और दोस्तों जो लोग एग्जाम में अच्छे स्कोर कर रहे थे वो वंचित रह जा रहे थे। इस कारण से इसको भी हटाने की यहाँ पे मांग की जा रही है। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं सरकार के बदलते इसका जो परीक्षा पैटर्न है वो बदल सकता है, यानी कि REET की जगह इस बार जो है राजस्थान में RTET भर्ती हो सकती है, ऐसा अनुमान यहाँ पे बताया गया है। दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और जिन भाई बहनों ने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और आगे ऐसी वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज़ इस वीडियो के नीचे जो रेड सब्सक्राइब लिखा हुआ है उसको दबा के हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और उसके आगे जो बेल का आइकन है उसको दबा के ऑन कर लें। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय जवान, जय किसान, जय राजस्थान।